Hello everyone, welcome to the YouTube channel of Colonel Roy Defence Academy. I am Shiva Mishra. How are you all? I hope you are all fine. अब हम आज इस लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं last type of transformation of function, है ना। Last type of transformation of function क्या है? मान लीजिए कोई फंक्शन है हमारे पास, मान लीजिए कोई फंक्शन है हमारे पास कि y is equals to f of x, इस टाइप का फंक्शन है। अगर इस फंक्शन में निगेटिव साइन लगा दी जाए, y is equals to minus f of x कर दिया जाए, या पहला ये हो गया, और दूसरा यहीं पर हम डिस्कस करेंगे कि अगर सिर्फ x में माइनस लग जाए तो क्या होगा। तो दो एग्जांपल्स लेकर चलते हैं, y is equals to e की पावर x फंक्शन लेके चलते हैं। हमें चेक करना है कि y is equals to minus e की पावर x का ग्राफ कैसे बनेगा और y is equals to e की पावर माइनस एक्स का ग्राफ कैसे बनेगा। बस यही लेकर चलेंगे हम लोग, इसी से डिस्कस कर लेंगे। तो देखो, जब भी किसी फंक्शन में माइनस लग जाए तो उसका क्या हो जाता है, पूरा पूरा ग्राफ जैसे y एक्सिस के ऊपर बना है तो वो नीचे शिफ्ट हो जाता है। जैसे कि y is equals to e की पावर x का ग्राफ जो होता है, देखो कुछ ऐसा ग्राफ होता है, कैसे ऊपर की ओर चला जाएगा। ये जो पॉइंट होता है ये होता है जीरो कॉमा वन पॉइंट होता है, ठीक है। और ये कभी इस एक्सिस को टच नहीं करेगा, याद रखना, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं ग्राफ में। एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये y बराबर e की पावर x का ग्राफ। अगर हमें माइनस टाइम्स ऑफ e की पावर x का ग्राफ बनाना है तो ये पूरा ग्राफ कहाँ हो जाएगा, नीचे की ओर शिफ्ट हो जाएगा। मतलब ये ग्राफ ऐसे बन जाएगा, देखो, है ना, ये ग्राफ पूरा कहाँ शिफ्ट हो जाएगा, नीचे शिफ्ट हो जाएगा। ऊपर वाले ग्राफ को हम मिटा देंगे तो ये हो जाएगा y बराबर माइनस टाइम्स e की पावर x, है ना। पूरा ग्राफ ऊपर से कहाँ शिफ्ट हो गया, नीचे शिफ्ट हो गया। मतलब इस ग्राफ की सिमेट्री ले ली एक्स एक्सिस के अलोंग, जो भी ऊपर था उसको कहाँ शिफ्ट कर दिया, नीचे शिफ्ट कर दिया। बात समझ पा रहे हैं आप लोग, है ना। तो ये, और ये जो पॉइंट होगा ये कितना पॉइंट होगा, zero comma minus one point होगा। इसी तरीके से अगर हम डिस्कस करना चाहें कि y बराबर y is equals to ये, ये डिस्कस करना चाहते हैं कि y is equals to f of minus x कैसे बनेगा, मतलब y is equals to e की पावर माइनस एक्स का कर्व कैसे बनेगा, तो डिस्कस करते हैं जरा। देखिए y is equals to, y is equals to e की पावर माइनस एक्स का ग्राफ बनाना है हमको। हमें y is equals to e की पावर x का ग्राफ बना पता था, है ना, ऐसे होता है, बना ही देते हैं। लो, ये जो ग्राफ है y is equals to e की पावर x का ग्राफ। अगर e की पावर माइनस एक्स का ग्राफ बनाना है तो हम y एक्सिस के अबाउट सिमेट्री ले लेते हैं। मतलब ये जो भी ग्राफ है, जो इधर वाला ग्राफ है वो इधर शिफ्ट हो जाएगा, जो इधर वाला ग्राफ है इधर शिफ्ट हो जाएगा। मतलब ये जो ग्राफ होगा, जरा देखिएगा, है ना। ये ऐसे ही कभी इस एक्सिस को टच नहीं करेगा, ये एक्स एक्सिस है, ये क्या है, वाई एक्सिस, ये पॉइंट सेम रहेगा जीरो कॉमा वन। तो ये जो ग्राफ है y is equal to e की पावर माइनस एक्स का ग्राफ है। जब x में माइनस लगेगा तो take the symmetry about y axis, और जब पूरे फंक्शन में माइनस लगेगा take the symmetry about x axis. X axis का अलोंग जो है क्या ले लेंगे, सिमेट्री ले लेंगे किसी कर्व की। बात समझ में आ गई? वैसे भी आपको समझ में आ रहा होगा, जरा देखिए y is equal to x square का ग्राफ आपको पता है, तो y is equal to minus of x square का ग्राफ क्या होता है, तो सबको पता है कि y is equal to minus x square का ग्राफ यही होता है और प्लस एक्स स्क्वायर का ग्राफ यही होता है, सबको पता है ना, यही होता है दोनों ग्राफ। अब देख सकते हैं आप ये क्या है, y is equal to x square का ग्राफ है, ये y is equal to minus of x square का ग्राफ है। तो आप यहाँ से एकदम क्लियर है कि जब किसी पूरे फंक्शन में माइनस लगता है तो हम क्या करते हैं, उसकी सिमेट्री ले लेते हैं, एक्स एक्सिस के अलॉन्ग नीचे पूरा ग्राफ शिफ्ट हो जाता है, है ना। तो ये जो होता है, इसी तरीके से अगर <clears throat> किसी x में माइनस लग जाए तो हम क्या करते हैं, y एक्सिस के अबाउट उसकी सिमेट्री ले लेते हैं। क्लियर हो रही बात आप लोग को? तो यहाँ तक आप लोग transformation of the function clear हो गया होगा। और मुझे लगता है कि ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ फंक्शन सीखने के बाद आप लोगों को काफी कुछ समझ में आ गया होगा, है ना। बहुत बढ़िया, पढ़ते रहिए, एकदम मेहनत करते रहिए, ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, और हमारा वीडियो का लेक्चर चालू रहेगा, आपके साथ ये सीरीज लगातार बनी रहेगी। धन्यवाद, थैंक यू सो मच।